नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Panyal Study और आज हम डिस्कस करने वाले हैं पेपर पंचायत ऑडिटर का। ये पेपर हुआ है 25 अक्टूबर 2020 को। तो चलिए देखते हैं कौन-कौन से क्वेश्चन आए थे इस क्वेश्चन पेपर में। पहला है, जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह भारत की किस राज्य में स्थित है? तो जवाहरलाल जो नेहरू बंदरगाह है वो है महाराष्ट्र में। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय जल आयोग की अध्यक्षता किस स्तर के अधिकारी करते हैं? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, भारत सरकार के पदेन सचिव। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कितने भारतीय राज्यों ने अभी तक राज्य अल्पसंख्यक आयोग की स्थापना की है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, पंद्रह है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी राष्ट्रीय युवा पुरस्कार विजेता स्वैच्छिक युवा संगठन को निम्नलिखित में से कितना नगद पुरस्कार दिया जाता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी, दो लाख। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में कुल कितने केंद्रीय केंद्र शासित प्रदेश है? तो इसका राइट आंसर है नौ। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा पूर्वता क्रम में नियम नियमतम स्थान पर है? निम्नतम स्थान पर है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, मुख्य चुनाव आयुक्त। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे मरणोपरांत भारत रत्न दिया गया था? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, जेपी नारायण को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस काल के दौरान हस्त निर्मित मृदभांड का सर्वप्रथम उपयोग किया गया था? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, नवप्रस्थ काल। ये इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेदों को निम्नलिखित में से किसमें विभाजित किया गया है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, संहिता। नेक्स्ट है, सूरसेन महाजनपद की राजधानी किस स्थान पर थी? तो इसका राइट आंसर है option B, Mathura. Next question है, निम्नलिखित में से किस राजसी संरक्षण में चौथी बौद्ध संगति हुई थी? तो इसका राइट आंसर है option D, Kanishka. Next question है, सर्वाधिक प्रसिद्ध भारतीय ग्रीक शासक कौन था? तो इसका राइट आंसर है option A, Menander. Next question है, अजंता चित्रकला किस काल से संबंधित है? तो अजंता चित्रकला है गुप्त काल से संबंधित। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, जजिया कर किस पर था? तो जजिया कर था केवल गैर मुसलमानों पर। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसके द्वारा दक्षिण में बहमनी राज्य की स्थापना की गई? तो इसका राइट आंसर है option A Hasan Gangu. Next question है, कौन सा भक्ति संत शिवाजी का समकालीन था? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए तुकाराम। ये इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, पानीपत का दूसरा युद्ध किस वर्ष हुआ था? तो पानीपत का जो सेकंड युद्ध था वो हुआ था 1556 में, पंद्रह सौ छप्पन में। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शेर शाह सूरी का वास्तविक नाम क्या था? तो इसका राइट आंसर है फरीद। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसने गुरुमुखी लिपि का आविष्कार किया था? तो इसका राइट आंसर है गुरु अंगद ने। गुरु अंगद ने किया था गुरुमुखी लिपि का आविष्कार। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस स्थान पर 1916 में महिला विश्वविद्यालय की स्थापना की गई? तो इसका राइट आंसर है पूना। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अ गिफ्ट टू मोनोथेस्ट पुस्तक किसने लिखी? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए राजा राम मोहन राय ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुस्लिम लीग की स्थापना किस वर्ष में हुई थी? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी 1906 में। नेक्स्ट है, कौन सा ग्रह सूर्य से सबसे दूर है? तो सूर्य से सबसे दूर है नेपच्यून। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्लेट किस प्रकार की चट्टान है? तो ये है कायांतरिक चट्टान चट्टान। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामान्यतः किस वायुमंडलीय स्तर में भी में सभी प्रकार की मौसमी घटनाएँ घटित होती है? तो इसका राइट आंसर है क्षोभमंडल। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टाइफून किस क्षेत्र में होता है? तो इसका राइट आंसर है चीन सागर में। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डाउन्स घास भूमि किस देश में है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी ऑस्ट्रेलिया में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उच्च अक्षांश में निम्न अक्षांश की ओर बहने वाली समुद्री धाराओं को क्या कहते हैं? तो इसका राइट आंसर है शीत धाराएँ। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तरी अमेरिका के मूल निवासी कौन है? तो इसका राइट आंसर है option C red Indians. Option C इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसका नया नाम जकार्ता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए बाटाविया का। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हैदराबाद किस नदी के किनारे पर स्थित है? तो हैदराबाद है मूसी नदी के किनारे। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी रेशायुक्त फसल है? तो इसका राइट आंसर है option A sun. Next question है, कौन सा अधात्विक खनिज है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए मैग्नीज, ये इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, बरौनी बरौनी ऑयल रिफाइनरी किस भारतीय राज्य में स्थित है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी बिहार में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्षिण पश्चिम रेलवे का मुख्यालय किस राज्य में स्थित है? तो इसका राइट आंसर है हुबली। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, सिमलीपाल बायोस्फीयर रिजर्व किस राज्य में स्थित है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी ओडिशा में, ये इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वर्ष दार्जिलिंग हिमालयन रेलवे को यूनेस्को की विश्व विरासत स्थलों की सूची में शामिल किया गया? तो इसका राइट आंसर है उन्नीस सौ निन्यानवे में। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किन संवैधानिक संशोधन अधिनियम के द्वारा दिल्ली को भारत के राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र का दर्जा दिया गया था? तो इसका राइट आंसर है उनहत्तरवीं। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक बुला सकता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए राष्ट्रपति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन लोकसभा की अवधि समाप्त होने से पहले उसके विसर्जन की अनुशंसा कर सकता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी प्रधानमंत्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संसद का कौन सा सत्र सबसे छोटा होता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी शीतकालीन सत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संसद द्वारा अब तक कितने सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों पर महाभियोग लगाया गया है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी शून्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसके प्रसाद पर्यंत मुख्यमंत्री अपना पद धारण कर सकता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी राज्य विधानसभा में सबसे कम सीटें हैं? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए सिक्किम। नेक्स्ट है, मुख्य चुनाव आयुक्त के पद की पदावधि कितनी है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन भारतीय अर्थव्यवस्था के प्राथमिक क्षेत्र में आता है? तो इसका राइट आंसर है वानिकी। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम पंचवर्षीय योजना के दौरान किस क्षेत्र की सर्वाधिक योजना लागत थी? तो इसका राइट आंसर है कृषि। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, रजत क्रांति किसके उत्पादन से संबंधित है? तो ये है अंडे के उत्पादन से संबंधित। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय स्टेट बैंक को पहले कहा जाता था? तो इसे पहले कहा जाता था Imperial Bank of India. Option B इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वर्ष को महान विभाजन का वर्ष कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी 1921। आज की इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। Thank you so much.